आज हम लोग इस वीडियो में Minoo Masani के द्वारा लिखा गया एक बहुत ही खूबसूरत और thoughtful prose No Man Is An Island को एनालाइज करने जा रहे हैं। तो No Man Is An Island basically इस टाइटल को पहले समझे। आइलैंड, आइलैंड होता है द्वीप, जो ज़मीन का टुकड़ा चारों तरफ से पानी से घिरा हो उसे हम लोग आइलैंड कह देते हैं, ठीक है। और मैन इंसान, वो कहता है कि जिस तरीके से वो द्वीप अपने आप को पृथ्वी से अलग नहीं कह सकता कि मैं पृथ्वी का हिस्सा नहीं हूँ, मेरे चारों तरफ पानी है, उसी प्रकार से कोई भी इंसान अपने आप को दुनिया के विकास और दुनिया के तबाही में से अपने आप को बाहर नहीं निकाल सकता। हम सब लोग डायरेक्टली इनडायरेक्टली अपने समाज के, अपने परिवार के, अपने देश के, अपने स-, अपनी दुनिया के विकास और अपनी दुनिया की तबाही का कारण है, ठीक है। कैसे? अगर तो मैं अपनी जो भी मेरे ऊपर समाज ने रिस्पॉन्सिबिलिटी, जिम्मेदारियां डाली हैं, मैं उन्हें ढंग से, सही ढंग से निभा रहा हूँ तो, तो मैं एक रिस्पॉन्सिबल पर्सन हूँ, मैं वाकई में दुनिया के विकास का हिस्सा हूँ। अगर नहीं कर रहा हूँ तो इनडायरेक्टली मेरे ना चाहते हुए भी मैं दुनिया के तबाही का कारण बन चुका हूँ। यानी कि यहाँ पे राइटर सबसे पहली चीज़ सेल्फ रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात करता है कि हम लोग स-, हम सब लोग दुनिया के विकास के लिए या देश के विकास के लिए डायरेक्टली या इनडायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल है। और इसमें हम लोग अपनी एग्जांपल भी ले सकते हैं कि जैसे बच्चे जब नंबर अच्छे हैं वो कहते हैं हम लोगों ने बहुत अच्छे से पढ़ा था, जब नंबर अच्छे नहीं आते वो कहते हैं टीचर ने नहीं पढ़ाया। दोनों कंडीशन में बच्चे खुद जिम्मेदार है। अगर टीचर ने नहीं भी पढ़ाया तो जब वो नहीं पढ़ा रहा था उसकी कंप्लेंट की जा सकती थी, उस समय उसको अमेंड किया जा सकता था। उस समय हम लोगों ने कुछ नहीं किया, इनडायरेक्टली हम लोग अपनी तबाही का या अपनी नाकामयाबी का कारण खुद बन गए टीचर से ज़्यादा। अब उसके बाद कुछ की फैक्ट्स हैं इस लेसन में डिस्कशन के अंदर आते हैं। सबसे पहला है formation of the world federation और मीनिंग ऑफ वर्ल्ड फेडरेशन, दोनों एक साथ लिंक्ड हैं। वर्ल्ड फेडरेशन का निर्माण और वर्ल्ड फेडरेशन है क्या? वर्ल्ड फेडरेशन राइटर के अकॉर्डिंगली एक काल्पनिक दुनिया है जिसे वो ये मानता है कि जब वो पूरी दुनिया के देशों को एक साम्राज्य बना के कंबाइन करके इकट्ठा कर देंगे, उस कंबाइंड वर्ल्ड को, उस कंबाइंड देशों की यूनिटी को हम लोग कहेंगे वर्ल्ड फेडरेशन। राइटर के अकॉर्डिंगली ये काल्पनिक है, रियलिटी में, रियलिटी से अभी इसका कोई लेना देना नहीं है। इंपॉर्टेंस ऑफ पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटी, निजी जिम्मेदारी, हमारी दुनिया के प्रति, परिवार के प्रति, देश के प्रति क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी, अपने आप के प्रति क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ठीक है। सबसे पहले हम लोग अपने प्रति रिस्पॉन्सिबल हों, जो हम लोगों ने ऊपर लेसन के टाइटल को डिस्कस करते वक्त पढ़ी हुई थी। क्वालिटी ऑफ गुड गवर्नमेंट, एक अच्छी सरकार के क्या गुण होते हैं। टू टेस्ट ऑफ गवर्नमेंट, उन गुणों को एनालाइज करने के लिए राइटर ने दो टेस्ट दिए हैं जिनके आधार पे हम लोग सरकार को अच्छा या बुरा कह सकते हैं। उसके बाद best type, two types of government, दो प्रकार की कैसी सरकारें हैं, डेमोक्रेसी एंड डिक्टेटरशिप, तानाशाह और लोकतंत्र या राजशाही या लोकशाही। बेस्ट टाइप ऑफ गवर्नमेंट, उन दोनों में से बेस्ट गवर्नमेंट कौन सी है वो बाद में एनालाइज करेंगे विद ड्यू बेनिफिट्स एंड दोनों की प्रॉस एंड कॉन्स देखने के बाद।
How to progress together peacefully, किस तरीके से, एट्थ पॉइंट है, किस तरीके से हम लोग मिलजुल के शांतिपूर्वक बिना किसी नुकसान के दुनिया के विकास में योगदान डाल सकते हैं। रियलिटी, आज के इंसान का जो अपने आप को मोर एडवांस कहता है उसकी रियलिटी क्या है, real, real meaning of progress, विकास का असली मीनिंग क्या है, वो भी हम लोग आगे जाके देखेंगे। नीड ऑफ the our और अंत में कंक्लूजन, क्या चीज़ें होनी चाहिए आज के टाइम के ऊपर। तो सबसे पहले आज हम लोग तीन पॉइंट्स डिस्कस करेंगे, फर्स्ट थ्री पॉइंट्स। तो first point, first of all writer क्या कह रहा है, first of all the writer wants us to imagine a world where all the countries are united under a single state named World Federation. Writer कहता है कि उसके मुताबिक एक ऐसी दुनिया की कल्पना करें हम लोग जहाँ पे सारी दुनिया, जहाँ पे जो सारी दुनिया है, सारी दुनिया के जो देश हैं वो एक साम्राज्य के अंडर, वो एक साम्राज्य के अंडर कंबाइन हो जाएं और उस साम्राज्य का नाम, और उस साम्राज्य का नाम राइटर ने क्या दिया है, उस साम्राज्य का नाम राइटर ने वर्ल्ड फेडरेशन दिया है। जब राइटर के मुताबिक पूरी दुनिया के देश एक साथ मिलके, एक साथ जुड़ के रहना या काम करना शुरू कर दे। अब वो कह रहा है कि अब यहाँ पे सारे देशों को इकट्ठा कर दिया तो कुछ लोग ये सोचते हैं भाई अब हमारा काम ख़त्म है, अब सारे देश जो है वो एक साथ इकट्ठे हो गए हैं, अब कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। वो कह रहा है कि यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, देशों को इकट्ठा करना। अगली लाइन में वही वो कह रहा है, according to the writer, formation of World Federation is not the end of a new development of the modern world. In fact, it is just a beginning. Still a lot of things needed to be done to maintain it for longer period of time for the welfare of the whole world. वो कह रहा है कि देशों को इकट्ठा करना, एक जगह पे लोगों को इकट्ठा करना या किसी घर की इमारत बनाना इतना ज़रूरी नहीं है। वो हर कोई इंसान जिसके पास पैसा है, चीज़ें हैं, वो उन ची-, घर की इमारत बना लेगा। बट उस घर की इमारत की संभाल करना कि वो सालों साल, बहुत सालों तक वो बिल्डिंग मेंटेन रहे, वो बहुत मुश्किल है कि टाइम टू टाइम पे उसकी मेंटेनेंस कराना। इसी प्रकार से वो कह रहा है कि वर्ल्ड फेडरेशन बनाना कोई बड़ी चीज़ नहीं है, कोई भी वर्ल्ड फेडरेशन बना लेगा। वर्ल्ड फेडरेशन बनाने के बाद, उन देशों को एक जगह इकट्ठा करने के बाद किस तरीके से उन देशों को पूरी ज़िंदगी के लिए या हमेशा के लिए इकट्ठा करके रखना, ये सबसे बड़ी बात है। किस तरीके से जो डिफरेंसेस अब एक जगह पर हैं तो थोड़े बहुत डिफरेंसेस तो आएंगे, किस तरीके से टाइम टू टाइम जो उनके अंदर डिफरेंसेस हैं उन डिफरेंसेस को कम किया जाए, वो मेन थिंग है। यानी कि वर्ल्ड फेडरेशन बनाना मुश्किल नहीं है, वर्ल्ड फेडरेशन को लंबे समय तक मेंटेन करना बहुत मुश्किल है। और वर्ल्ड फेडरेशन बनाई किस लिए है कि पूरी दुनिया का एक साथ बेहतर विकास हो सके। इसीलिए बहुत कुछ हमें करना पड़ेगा अगर हम लोग ऐसा दुनिया का विकास चाहते हैं। बिल्कुल हमारे देश की एग्जांपल इसके ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। अक्सर हमारे देश को हम लोग एसेज में, नेताओं के भाषण में ये कहते हुए सुनते हैं कि India is a land of unity and diversity. Bharat एक ऐसा देश है जहाँ पे विभिन्नताओं में एकता पाई जाती है, यानी कि अलग अलग वर्गों के लोग मिलजुल के रहते हैं। बट अनफॉर्चुनेटली फिर से वही बात, कहने और करने में बड़ा फ़र्क है। अगर ऐसा वाकई में होता तो हर डिकेड में, हर दस साल के अंतराल में एक दंगा ज़रूर धर्म जात पात के नाम पे भारत में होता।